लोकसभा में बीएसपी के सांसद दानिश अली को आतंकी कहने पर महुआ मोइत्रा ने BJP पर बड़ा हमला बोला है। मोइत्रा ने बीजेपी सांसद के बयान वाले वीडियो को सोशल मीडिया पर पोस्ट करने के बाद तीन ट्वीट किए हैं। इसमें मोइत्रा ने पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, BJP और फिर लोकसभा स्पीकर ओम बिरला को निशाने पर लिया है। मोइत्रा ने लिखा है, मुसलमानों, ओबीसी को गाली देना BJP की संस्कृति का अभिन्न अंग है। ज्यादातर को इसमें कुछ गलत भी नहीं लगता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को टैग करते हुए मोइत्रा ने लिखा है कि उन्होंने भारतीय मुस्लिमों को अपनी ही धरती में डर की स्थिति में जीने को मजबूर कर दिया है। वे मुस्कुराकर सब कुछ सह लेते हैं। मोइत्रा ने आगे लिखा है कि क्षमा करें कि मैं यह सब कह रही हूँ, माँ काली ने मुझे यह ताकत दी है। महुआ मोइत्रा का यह गुस्सा बीजेपी सांसद रमेश बिधूड़ी के बयान पर फूटा है। उन्होंने पहले ट्वीट में बिधूड़ी के बयान का वो वीडियो शेयर किया है जिसमें उन्होंने बीएसपी सांसद दानिश अली को अपशब्द बोले हैं। महुआ मोइत्रा ने लिखा है कि कल रात लोकसभा में सांसद दानिश अली को भड़वा, कटुआ, मुल्ला, आतंकवादी कहा गया है। अपने इस ट्वीट में उन्होंने ओम बिरला, पीएम मोदी और बीजेपी अध्यक्ष ओम बिरला को टैग किया है। टीएमसी सांसद ने अपने तीसरे ट्वीट में लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को मर्यादा पुरुष शब्द से संबोधित करते हुए लिखा है कि मेरे खिलाफ प्रिविलेज मोशन लाने के लिए आप स्वतंत्र हैं। मैं किसी भी कमेटी का सामना करने में प्रसन्नता महसूस करूंगी, लेकिन मैं आपसे यही और अभी पूछ रही हूं कि आप रमेश बिधूड़ी के खिलाफ क्या कार्रवाई कर रहे हैं। लोकसभा में बीजेपी सांसद रमेश बिधूड़ी के बयान पर रक्षा मंत्री Rajnath Singh ने खेद व्यक्त किया था। मोइत्रा ने लोकसभा स्पीकर ओम बिरला से बिधूड़ी पर कार्रवाई की मांग की है।